साथियों, आप लोग माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में काम करते हैं तो आपको चार्ट तो ज़रूर बनाना आता होगा, क्योंकि जब भी हमको रिपोर्ट तैयार करनी होती है, एमआईएस बनाना होता है, तो चार्ट हमको आना ज़रूरी है। चार्ट हम सिंपल इंसर्ट कर लेते हैं, लेकिन चार्ट को हम डायनेमिक किस प्रकार बनाएं? हमने किसी Criteria के अंतर्गत डेटा को चार्ट पे दिखाना है या अपने अकॉर्डिंग एक डेट से दूसरी डेट के बीच का हमने चार्ट दिखाना है। कोई भी डेट हम सेलेक्ट करें, स्टार्ट डेट या एंड डेट, या फिर हम रिवेन्यू के हिसाब से चार्ट बनाना चाहें, तो एक डायनेमिक चार्ट अकॉर्डिंग रिवेन्यू हम किस प्रकार बनाएंगे ये जानेंगे इस वीडियो में। तो इसमें तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। देखिए, मैं यहाँ पे कोई भी डेट चुनता हूँ, मैं यहाँ पे स्टार्टिंग से चलता हूँ। मैं 1 जनवरी 2020 से दिसंबर 2020 तक का मैंने चार्ट यहाँ पे बनाया। या फिर मैं चाहूँ, मैं देखना चाहूँ हमारी टर्नओवर जनवरी से और यहाँ पे देखना चाहता हूँ मैं मई 2021 तक का, या फिर मई 2020 तक का ही मैंने देखना है। तो यहाँ पे मई 2020 पे क्लिक करेंगे तो ये जनवरी 2020 से मई 2020 तक का चार्ट जनरेट हो जाएगा। या फिर मैं देखूं दिसंबर तक का, तो ये जनवरी से दिसंबर, या हम देखना चाहते हैं ओनली अगस्त से दिसंबर, तो हम यहाँ पे अगस्त चुन लेंगे, अगस्त 20 से दिसंबर 2020 तक का। तो इस प्रकार का एक डायनेमिक चार्ट हम कैसे बनाएंगे, एक रेंज डायनेमिक चार्ट, तो इसको स्टार्टिंग से सीखते हैं। तो देखिए, बिल्कुल ब्लैंक फाइल मैंने ली है। यहाँ पे मेरे पास डेटा है मंथली डेटा, ये आपके पास मंथली हो सकता है, पर डे का हो सकता है, ईयरली हो सकता है, वीकली हो सकता है, जैसा मर्जी डेटा हो सकता है आपके पास। और यहाँ पे हमारा है टर्नओवर, ये मैंने सिर्फ 38 40 इस प्रकार से लिखा है। इसका मतलब ये 38 लाख या 38 करोड़ हो सकता है, 40 लाख या 40 करोड़ हो सकता है। ठीक है, हमने चार्ट बनाना है इसके ऊपर, इसको शॉर्ट ले लिया हमने, और मेरे पास यहाँ पे 2 साल का मैंने डेटा लिया है। अब 2 साल के अंदर मैंने देखना है अप्रैल 2020 से अक्टूबर 2020 का हमने चार्ट जनरेट करना है। तो यहाँ से यहाँ तक की रेंज हो, या फिर यहाँ से यहाँ तक की रेंज का चार्ट हमने बनाना है, यहाँ से यहाँ तक की रेंज का चार्ट हमने बनाना है। तो इस प्रकार का Dynamic Range Chart हम बनाएंगे। इधर मैंने लिया स्टार्ट डेट और एंड डेट, ताकि हम यहाँ पे स्टार्ट डेट डालें, कहाँ से कहाँ के बीच का हमने चार्ट देखना है। उसके लिए हम यहाँ पे डेट डालेंगे स्टार्ट, यहाँ पे एंड। तो डेट डालने की बजाय यहाँ पे डेटा वैलिडेशन लगा ले, तो दोनों को मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और चले जाते हैं डेटा के अंदर। यहाँ पे ले लेंगे हम डेटा वैलिडेशन, इधर से चुनेंगे लिस्ट और लिस्ट के अंदर रेंज दे देंगे, ये पूरी रेंज हमने यहाँ पे डाल देनी है। ठीक है, जहाँ तक भी हमारे पास डेटा है, ओके कर देंगे। तो यहाँ पे देखोगे दोनों जगह आपके पास डेटा वैलिडेशन लग जाएगा। यहाँ से आप डेट चुन सकते हैं। अब देखिए डेट का फॉर्मेट हमारे पास ये नंबर फॉर्मेट में आ रहा है, जनरल फॉर्मेट में। तो यहाँ से आप इन दोनों को सेलेक्ट करके होम के अंदर से इनका फॉर्मेट चेंज कर लें। यहाँ पे चले जाएंगे हम मोर ऑप्शन के अंदर या मोर नंबर्स के अंदर, यहाँ से जाएंगे कस्टम, और कस्टम में इधर हम डाल देंगे M M M dash Y Y, ठीक है। इस प्रकार से हम ओके करके यहाँ पे डेट फॉर्मेट चेंज कर लें या फिर ये फॉर्मेट कॉपी करके रख सकते हैं। तो डेट फॉर्मेट हमारे पास आ गया। अब एक चार्ट ले लेते हैं, उसके लिए अपने डेटा को सेलेक्ट करेंगे, जहाँ तक भी हमारा डेटा है पहले सेलेक्ट कर लें या बाद में कर लें, आपकी मर्जी है। चार्ट इंसर्ट करना आपको आता ही है, मैंने आपको काफ़ी सारे वीडियो डाल के चार्ट इंसर्ट करना बता रखा है। सिंपल सा चार्ट मैंने ले लिया। यहाँ पे इस चार्ट की बनावट पे न जाएं, हम इसकी बनावट चेंज कर लेंगे। पहले इसको फॉर्मेटिंग कर लेते हैं। हम सारे एक्सेस और सारी ये ग्रिड लाइंस हम यहाँ से हटा देंगे। ये सारे लीजेंड हम यहाँ से क्लियर कर देते हैं। बॉर्डर भी क्लियर कर देंगे, बैकग्राउंड भी हम इसको नो बैकग्राउंड कर लेंगे। इसकी मैं नो फिल नो आउटलाइन कर देता हूँ और अंदर वाले को भी नो फिल नो आउटलाइंस। तो ये चार्ट हमारा ट्रांसपेरेंट चार्ट हो जाएगा, अच्छा दिखेगा। डाटा लेबल लगा लेते हैं हम इनके ऊपर, डाटा लेबल भी यूज़ कर लेंगे। यहाँ पे चले जाएंगे, करेंगे डाटा लेबल्स, डाटा लेबल को फॉर्मेट कर सकते हैं हम। किसी भी एक पे क्लिक करेंगे तो सारे सेलेक्ट हो जाएंगे। इनको हमने बोल्ड कराना है, बोल्ड करा देंगे। कलर इनका चेंज करना है, बैकग्राउंड कलर यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, जैसा मर्जी हम यूज़ कर सकते हैं चार्ट को। जितना अच्छा बनाएंगे उतना बढ़िया चार्ट आपका नज़र आएगा। अब हमने एक फॉर्मूला यूज़ करना है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे नहीं करना है, वो हमने रेंज के लिए करना है। तो पहले फॉर्मूला देख लें क्या फॉर्मूला यूज़ करना है। उसके लिए मैं यहाँ पे आता हूँ और टेम्परेरी एक फॉर्मूला लगा लेता हूँ। यहाँ पे तो लगाता हूँ मैं फॉर्मूला डेट के लिए और यहाँ पे फॉर्मूला लगा देता हूँ मैं टर्नओवर के लिए, ठीक है। टेम्परेरी मैंने नाम डाल दिया। यहाँ पे फॉर्मूला लगा लेते हैं कि यहाँ पे जो भी मैं डेट चुनूंगा उनका अंतर यहाँ पे आए कि इस डेट से इस डेट के बीच, यानी कि इस मंथ से इस मंथ के बीच कितने महीने हैं वो सारे चाहिए हमको, और टर्नओवर उस महीने से उस महीने के बीच के टोटल टर्नओवर सारे हमको चाहिए। तब मैं यूज़ करता हूँ यहाँ पे इक्वल टू इंडेक्स का ब्रैकेट स्टार्ट करेंगे। इंडेक्स के अंदर सबसे पहले तो हमको डेट का अंतर चाहिए, तो इंडेक्स में हमको डेट चाहिए तो डेट ले लेंगे। इनको हम कर देंगे फिक्स एफ फोर की से, कोमा लगा के करेंगे मैच, और मैच के अंदर हमने मैच कराना है लुकअप वैल्यू हमारी इससे पहले तो फिक्स करेंगे कोमा, कहाँ पे हमने इसी के अंदर ही मैच कराना है, ठीक है। डेट ही चाहिए हमको, ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए ना। इसको भी फिक्स करेंगे, कोमा जीरो और दोनों ब्रैकेट क्लोज। अब एंटर प्रेस करेंगे तो देखो यहाँ पे डेट आ गई हमारे पास। नंबर फॉर्मेट में कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ से डेट फॉर्मेट ले सकते हैं। सिंपली मैं ये फॉर्मेट कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ से फॉर्मेट कॉपी किया और मैंने इधर टिपका दिया। डेट आ गई हमारी, स्टार्ट डेट आ गई। एंड डेट भी चाहिए क्योंकि हमको इस डेट से इस डेट के बीच की डेट सारी चाहिए। तब मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैं इसी फॉर्मूले को कॉपी करूँगा, कंट्रोल सी, और यहाँ पे लास्ट में आप फॉर्मूला बार में देखें या फॉर्मूला बार में चलते हैं, इधर करेंगे हम कोलन और कर देंगे इसको पेस्ट। इसमें सिर्फ हमने जो लुकअप है ये लुकअप वैल्यू चेंज करनी है। यहाँ पे आएंगे सेकंड वाले फॉर्मूले में, डी की बजाय मैं कर देता हूँ यहाँ पे अब एफ वाली लुकअप वैल्यू, ठीक है। सिर्फ लुकअप वैल्यू चेंज होगी तो हमारी स्टार्ट डेट और एंड डेट दोनों यहाँ पे आ चुकी है और दोनों का अंतर यहाँ पे आ जाएगा। हम एंटर प्रेस करते हैं तो देखो यहाँ पे वैल्यू एरर दिखा रही है, कोई दिक्कत नहीं है, वैल्यू एरर आ रही है, ये अरे फॉर्मूला है, वैल्यू एरर दिखाएगा। हमने टेम्परेरी लिया है, इसको ठीक नहीं करना है, पड़ा रहने दो। फॉर्मूला हमारा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है चेक करते हैं। हम पूरे फॉर्मूले को सिलेक्ट करते हैं और एफ नाइन दबाएंगे अपने कीबोर्ड से। अभी मैं एफ नाइन नहीं दबा सकता क्योंकि मेरा जो स्क्रीन रिकॉर्डर है वो एफ नाइन से पॉज हो जाता है। आप यहाँ पे सिलेक्ट करके एफ नाइन दबाएंगे तो बीस अप्रैल से बीस मई के बीच की सारी डेट यहाँ पे डिस्प्ले करेगा, ठीक है। फिलहाल मैं इसको एस्केप करता हूँ। सेम फॉर्मूला हमने इसी प्रकार यहाँ पे लगाना है। यहाँ पे हमने डेट की बजाय टर्नओवर उठाना है, तो हम करेंगे इक्वल टू इंडेक्स और इंडेक्स के अंदर हमने इस बार ये वाला इंडेक्स चाहिए, फिक्स करके चलेंगे, कोमा मैच ब्रैकेट स्टार्ट, हमने यही वाला लुकअप वैल्यू लेना है, फिक्स करेंगे, कोमा लुकअप अरे के लिए यहाँ से हम करेंगे लुकअप अरे, ठीक है, इसको भी हम फिक्स कर देंगे, कोमा जीरो, दोनों ब्रैकेट क्लोज, और एंटर प्रेस अभी नहीं करेंगे क्योंकि हमने इसमें भी अंतर दिखाना है, तो इसी फॉर्मूले को मैं यहीं से कॉपी करता हूँ, कंट्रोल सी, और लास्ट में कोलन लगा के मैं करता हूँ पेस्ट, और जो हमारा ये वाला सेल था इस बार एफ दे देना है हमने डी की जगह, सेम टू सेम उसी प्रकार से है। यदि आपको समझ में नहीं आ रहा तो थोड़ा सा वीडियो रोक के बैक करके देख लीजिए, ठीक है। एंटर प्रेस करते हैं हम यहाँ पे, तो यहाँ भी वैल्यू एरर आएगी क्योंकि ये भी एक अरे फॉर्मूला है। ये फॉर्मूले हमने लगाने, मैंने यहाँ पे लगा के बताए हैं, लेकिन हमने यहाँ नहीं लगाने, ये फॉर्मूले हमने नेम मैनेजर के अंदर लगाने। तो अब चलते हैं हम सीधा सीधा नेम मैनेजर के अंदर। कैसे चलेंगे, पहले तो इस फॉर्मूले को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं क्योंकि हमको ये नेम मैनेजर के अंदर चाहिए। कॉपी करते हैं और अब जाते हैं हम फॉर्मूला के अंदर, यहाँ पे चले जाएंगे डिफाइन नेम और हम इसका एक नेम दे देते हैं। मैं यहाँ पे कर देता हूँ इसका नाम डेट आर जी, ठीक है, डेट आर जी यानी कि डेट रेंज मैंने यहाँ पे दे दिया, और जो फॉर्मूला कॉपी किया है उसको हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, कंट्रोल वी, ठीक है, और कर देंगे ओके। इसी प्रकार इस फॉर्मूले को हमने कॉपी कर लेना है, कंप्लीट करेंगे कंट्रोल सी, बाहर आके हम चले जाएंगे फिर से डिफाइन नेम में, और यहाँ पे इसका मैं नाम दे देता हूँ टर्न आर जी यानी कि टर्न रेंज, और यहाँ पे इस फॉर्मूले को पेस्ट कर देना है, ओके कर देना है, ठीक है। अब इनका काम हमारा ख़त्म।
अब चले जाएंगे चार्ट पे। चार्ट के ऊपर हम राइट क्लिक यूज़ करके जाएंगे यहाँ पे सेलेक्ट डेटा में। सेलेक्ट डेटा के अंदर आपको यहाँ पे आना है। देखो यहाँ पे मिल रहा है ना एडिट, डेट को एडिट करना है। सबसे पहले यहाँ पे एडिट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो एक्सिस लेवल दिख रहा है हमको, ये एक्सिस लेवल हटा देंगे। करेंगे इक्वल टू हमारी सीट का नाम, कौन सी सीट के अंदर हम ये काम कर रहे हैं, हम कर रहे हैं सीट टू। जो भी आपने नाम दे रखा है वो नाम डालें, एक्सक्लेमेशन, और यहाँ पे जो डेट का हमने नेम डिफाइन किया था, क्या किया था, डेट आर जी किया था, ठीक है, और ओके कर देंगे। ये यहाँ पे ऐड हो गया। अब फिर से हमने करना है एडिट। एडिट के अंदर पहले वाले को कोई ज़रूरत नहीं है, इसको छेड़े ना, पड़ा रहने दें। नीचे वाले में आ जाएंगे। यहाँ पे भी हम करेंगे सीट दो एक्सक्लेमेशन, क्योंकि सीट दो में ही कर रहे हैं, और दूसरा नाम हमने दिया है टर्न आरजी, और इसको भी ओके कर देना है। दोनों हमारी रेंज ऐड हो गई है और इसको ओके कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे दो महीने का चार्ट दिखा रहा है, बीस अप्रैल से बीस मई का। हमने देखना है बीस अप्रैल से और बीस दिसंबर तक का, या फिर हमने देखना है ओनली अगस्त से दिसंबर। तो इस प्रकार से हम एक रेंज चार्ट क्रिएट कर सकते हैं, एक dynamic Range Chart, जो कि काफ़ी आसान था बनाना, राइट।
आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसके बारे में हमें कमेंट्स में लिख के बताएं। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें, और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।